नमस्कार मित्रों, मैं sknayak आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, मैं आप सभी को REET Exam की प्रिपरेशन करवा रहा हूं लेवल फर्स्ट और लेवल 2 मैथ सेक्शन के, जिसमें काफ़ी कुछ टॉपिक्स हमने कर लिए थे और Geometry का पार्ट हमने सबसे पहले डिस्कस किया था। आज एक नया टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं, Geometry का पार्ट है circle. ठीक है, इसमें एरिया का हम पार्ट मेंसुरेशन में करेंगे, लेकिन Geometry के सेक्शन से किस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, किस रिलेटेड थ्योरम्स हमसे एग्जाम में पूछी जाएंगी, वो आज डिस्कस करेंगे। तो क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों, तो प्लीज़ इसे एक बार शेयर मार दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ में, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखो circle की बात जहाँ तक आती है, circle हम बेसिक चीज़ थोड़ी सी देखते हैं इसके अंदर। देखिए दोस्तों कि एक circle हमने लिया, इस circle में ये क्या हो गया, केंद्र हो, और ये जो होती है ये रेडियस होती है। क्या होती है? रेडियस, यानी वृत्त की त्रिज्या होती है। अगर इसको यहाँ तक मिला दिया जाएगा पूरा तो ये AB वृत्त का क्या हो जाएगा, डायामीटर, यानी वृत्त का क्या हो जाएगा, व्यास हो जाएगा। कोई भी किसी भी वृत्त के, कोई भी वृत्त है उसके दो बिंदु को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाएगी, जीवा कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों, जीवा। ध्यान रखना इस प्रश्न को, इसी से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन बनेंगे। और वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, व्यास होती है। ध्यान करना ये दोस्तों क्या है, एक एक चीज़ समझाऊंगा आज मैं आपको। इसे हम व्यास कहते हैं। और दूसरा इंपॉर्टेंट कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कौन सी है, सबसे बड़ी जीवा जो है वो वृत्त का व्यास ही होती है। ये प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों, तो ध्यान में रखना है। ये आपको पता ही है, ये दोस्तों क्या होती है, पेरीमीटर यानी परिधि। ठीक है, तो आज हम एरिया की बात नहीं करेंगे दोस्तों, इससे रिलेटेड किस तरह के Geometry के सेक्शन में क्वेश्चन बनते हैं उनके ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। I think मेरे हिसाब से इतनी बात आप जानते होंगे। ठीक है, चलिए तो आपको दो नाम यहाँ देखने को मिलेंगे दोस्तों, एक तो लघु चाप, लघु चाप, और एक आपको यहाँ देखने को मिलेगा दोस्तों दीर्घ चाप। दो चीज़ें हमें देखनी है, दीर्घ चाप। ठीक है दोस्तों, तो अब ये लघु चाप क्या होती है कि जिसका केंद्रीय कोण 180 डिग्री से कम होता है उसे हम लघु चाप कहते हैं दोस्तों। जिस तरह से मैं एक circle बनाता हूं यहाँ पर आप देखेंगे इस पॉइंट ऑफ, ये आप केंद्र ओ हो गया, ये जो सेक्शन है देखिए दोस्तों, ये जो सेक्शन है, और यहाँ पर मैं इसको डैश डैश से डिनोट करूँगा, ये देखिए ये आपकी AB, ये लघु चाप होगी, क्योंकि यहाँ पे जो थीटा बनेगा दोस्तों वो क्या होगा, 180 से कम होगा। 180 से कम होगा उसे हम क्या बोलते हैं, जो होगा यहाँ पर, तो वो चाप कौन सी होगी, लघु चाप। तो चाप है यहाँ पे AB। ठीक है, और बाकी जो बच गई ये दीर्घ चाप होगी। ध्यान करना, इसी यहीं पे बना के दिखाता हूँ आपको। ये जो चीज़ हुई ठीक है। अब इस तरीके से यहाँ पर इस एंगल को हम जब लेंगे तो ये क्या होगा, 180 से बड़ा होगा। तो ये जो चाप होगी यहाँ से लेकर ये वाली बी, ये आपकी कौन सी कहलाएगी, दीर्घ चाप। ध्यान रखेंगे इस बात को, बहुत यूज़ करेंगे क्वेश्चन के अंदर इन चीज़ों को। तो लघु चाप का मतलब क्या होगा, डेफिनेशन होगी कि वह चाप जिसका केंद्रीय कोण 180 डिग्री से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, तो लघु चाप होती है दोस्तों। अगर केंद्रीय कोण बड़ा होगा तो दीर्घ चाप, या इसका अपोजिट भी आप कह सकते हो। दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी। एक यहाँ पर मैं बीच में कहीं नाम लूंगा वृत्तखंड का, वृत्त खंड का दोस्तों नाम लूंगा, तो ध्यान करना वृत्तखंड का मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे एक circle हो गया इस तरह से, ये एक जीवा है, तो ये जो पार्ट होता है ये वृत्तखंड के अंदर आता है, ये लघु वृत्तखंड हो गया, और जो बाकी बच गया वो हम कह सकते हैं दोस्तों दीर्घ वृत्तखंड हो गया। लेकिन आपको इसका जो मेन सेक्शन है एरिया का वो हम मेंसुरेशन के पार्ट में करेंगे दोस्तों, लेकिन यहाँ वृत्तखंड का कुछ मैं यूज़ करूँगा थ्योरम्स के अंदर, तो आपको पता होना चाहिए कि वृत्तखंड क्या होता है दोस्तों। तो ये चीज़ इतनी आपको ध्यान रखनी है। एक बार फिर मैं रिपीट करता हूँ दोस्तों, एक circle आपको दे रखा है जिसका केंद्र ओ है, ये रेडियस होती है, ये पूरा एक डायमीटर व्यास होता है। दो बिंदु को मिलाने वाली वृत्त की परिधि पर दो बिंदु स्थित है, उनको मिलाते कोई भी रेखा वृत्त की जीवा कहलाती है। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप बताओगे वृत्त का व्यास होता है। उसके बाद में लघु चाप और दीर्घ चाप की जब हम बात करेंगे तो लघु चाप यानी जिसका 180 से कम हो केंद्रीय कोण और बड़ा होगा तो वह दीर्घ चाप हो जाएगी दोस्तों। इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, अब हम दोस्तों के circle से रिलेटेड थ्योरम्स करेंगे। क्या करेंगे, circle में किस किस तरह की थ्योरम्स आपसे क्वेश्चन में हम यूज़ करेंगे वो हम सीखने वाले हैं। और दोस्तों साथ में इनकी पीडीएफ आपको चाहिए तो मैंने बताया था ये Geometry का सेक्शन जब पूरा हो जाएगा तो मैं आपको पीडीएफ Telegram चैनल पे अवेलेबल करवा दूंगा दोस्तों। वहाँ पर लिख कर रीट Geometry का जो भी सेक्शन लिख दूंगा मैं, और पूरा पीडीएफ सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा विद क्वेश्चंस। तो लिंक नीचे दिया गया Telegram चैनल का, जो ज्वाइन हो जाएगा। चलिए चलते हैं आगे। चलिए दोस्तों अब हम थ्योरम्स के बारे में पढ़ेंगे, बारीकी से समझना दोस्तों, एक एक चीज़ हम कंसल्ट करने वाले हैं। देखो पहली चीज़ जो थ्योरम आएगी, एक circle आपको दे रखा है, ध्यान से समझना, जीवा को लेकर चलें, ये सेंटर क्या हो गया वो, एक वृत्त के अंदर आपको दो बराबर जीवाएं दे रखी हैं। देखिए जो जीवा दे रखी है, मान लेते हैं ये ए बी जीवा एक, ठीक है दोस्तों, और एक जीवा आपको दे रखी है यहाँ पर सी डी। अगर क्वेश्चन में आपको क्या दे रखा है कि दोनों जीवाएं बराबर है, कहने का मतलब कि जीवा ए बी किसके बराबर हो गई दोस्तों, जीवा CD के अगर बराबर है, ध्यान करना दोस्तों इसमें, अगर वृत्त में दो जीवाएं आपको बराबर दे रखी है तो इसका मतलब ये हो गया दोस्तों कि वो दोनों जीवाएं अगर बराबर है तो वो केंद्र से क्या होगी, समान दूरी पर स्थित होंगी। ध्यान करना, केंद्र से क्या होंगी, समान दूरी पर स्थित होंगी। कहने का मतलब ये M हो गया, ये N हो गया, तो हम यहाँ पर ये बोलेंगे कि OM बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, ON हो जाएगा। ध्यान करना इस बात को, ये थ्योरम है कि अगर किसी वृत्त में दो जीवाएं बराबर हैं तो वो दोनों जीवाएं अगर बराबर दे रखी हैं तो हम कह सकते हैं कि वो केंद्र से क्या है, समान दूरी पर है। कहने का मतलब OM बराबर क्या हो गया, ON। लेकिन इसी का अपोजिट हम भी कर सकते हैं। इसका नेक्स्ट क्या हो जाएगा कि अगर दोनों जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर स्थित हैं तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि वो दोनों जीवाएं बराबर है। तो दूसरा रूल इसका आप ये लिख लेना दोस्तों, इसका जो अपोजिट हो जाएगा वो यही होगा कि अगर ये चीज़ दे रखी है तो हम ये लिख सकते हैं दोस्तों, अगर हम ये दे रखा है तो हम ये लिख देंगे, मतलब एक दूसरे के अपोजिट। तो यहाँ से दो थ्योरम्स बन जाती है। अगर जीवाएं बराबर है दोनों तो केंद्र से समान दूरी पर स्थित होंगी, यदि केंद्र से समान दूरी पर स्थित है तो जीवाएं बराबर होंगी। बताओ, ठीक है। चलिए तो फर्स्ट और सेकंड दो हो गए, या थर्ड चलता हूँ मैं सीधा ही, फर्स्ट और सेकंड इसी में हो जाएगा। अब देखो एक circle हमें दे रखा है दोस्तों, एक circle हमें दे रखा है और एक ही जीवा दे रखी है। ध्यान करना, AB, ये सेंटर O हो गया। इस सेंटर से जीवा के ऊपर अगर हम परपेंडिकुलर डालते हैं, ध्यान से देखना, अगर इसे परपेंडिकुलर डाला जाए तो जीवा को क्या करेगा, समद्विभाजित करेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये दोनों बराबर। कहने का मतलब अगर OM perpendicular है AB के ऊपर तो now then AM बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, BM। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, हो जाएगा याद। चलिए 3 नंबर ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो 4 नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा, देखिए एक circle हमने बनाया, अगर दो जीवाएं सेंटर पॉइंट से इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, AOB COD, अगर सेंटर पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट कर रही है तो ध्यान रखना क्या रूल बनेगा यहाँ पर कि AO into में OB बराबर CO into में OD। ये फॉर्मूला हम यूज करेंगे एग्जाम क्वेश्चन के अंदर, जब भी हमें यूज़ करना होगा, जब दो जीवाएं एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तो ये कंडीशन होगी। ध्यान करना जब भी वो सेंटर पॉइंट पे जाकर इंटरसेक्ट कर रहे हो, ध्यान रखना ये वृत्त का एक सेंटर पॉइंट हो गया। ठीक है दोस्तों, याद हो जाएगा। उसके बाद में ध्यान रखना एक और इसमें यही करवा देता हूँ 5 नंबर। ठीक है, एक circle आपको दे रखा है, एक circle के अंदर अगर हम कोई चतुर्भुज बनाते हैं, 4 बिंदु मिलाते हैं, मान लेते हैं इस तरह से, ठीक है दोस्तों, A B C D, तो इसे क्या बोलते हैं हम, चक्रीय चतुर्भुज बोलते हैं दोस्तों। कब? जब आमने सामने के कोण यानी angle A plus angle C बराबर क्या होना चाहिए, 180, और एंगल B plus में एंगल D क्या होगा, 180 होगा दोस्तों। ध्यान रखना, ये एक चक्रीय चतुर्भुज आपका कहलाता है। ठीक है, सीधा सीधा हम क्वेश्चन सब करें तो ज़्यादा रूल आपको समझ में। तो हमने चार रूल पढ़े, दो तो इसके अंदर हो गए, एक ये हो गया बराबर और इंटरसेक्ट पॉइंट पे करेगी सेंटर पॉइंट तो ये होगा, और एक चक्रीय चतुर्भुज जब बनता है तो ये कंडीशन होगी, आमने सामने के जो सम्मुख कोण होंगे उनका सम 180 होगा। ठीक है दोस्तों, सारी पीडीएफ आपको 1 by 1 with definition with example आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी, तो यहाँ से नोट करने की कोई चिंता नहीं है आपको। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं कुछ आगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर अभी तक हमने 5 रूल डिस्कस कर लिए circle से Geometry के सेक्शन में जिस तरह से एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो अब छठा रूल हम देखते हैं। 6 रूल क्या होगा, चलिए देखते हैं कि एक आपको circle दिया होगा, ध्यान करना दोस्तों, एक circle दिया होगा, ठीक है, एक circle के अंदर ये सेंटर पॉइंट ओ हो गया। अब ये दो अर्धवृत्त बन गए, ध्यान रखना मेरी बात को समझना, ये दो क्या बन गए, अर्धवृत्त बन गए हैं। अब अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा ही क्या होता है, अगर यहाँ पर मैं एक एंगल बनाऊं इस तरह से, यहाँ पर एंगल बनाऊं, अगर मैं इस तरह से एक एंगल बनाऊं, अब कितने भी एंगल क्यों बने, प्रत्येक एंगल कितने डिग्री का होगा दोस्तों, 90 डिग्री का होगा। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगर आप इस साइड भी बनाते हो, कहीं भी बना लेना चाहिए इस तरह से, तो ये भी 90 का बनेगा। अगर यहाँ बनाते हो तो भी ये 90 डिग्री का बनेगा। तो कहने का मतलब दोस्तों ये हो गया कि अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा क्या होता है, समकोण होता है। ठीक है दोस्तों, अब यहीं से एक कंडीशन निकल जाएगी, यहीं से हम कह सकते हैं एक और कंडीशन कि एक circle आपको दिया होगा दोस्तों, ठीक है, तो मान लेते हैं ये एक एंगल आपको दे रखा है और इसका अल्फा वैल्यू दे रखा है, एक ये दे रखा है, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं दोस्तों ये बीटा दे रखा है, सो हम यहाँ का क्या कह सकते हैं कि अल्फा प्लस में बीटा की जो वैल्यू होगी वो 180 होगी। क्यों होगी? क्योंकि अर्धवृत्त में ये भी 90 होगा, अर्धवृत्त में ये भी 90 होगा, दोनों का सम मैंने कितना बताया 180। तो मैं डायरेक्ट भी लिख सकता था, लेकिन आपको समझना यहाँ से है। तो ये अर्धवृत्त कोण है वो समकोण होता है, कहीं बना लेना अर्धवृत्त में, ठीक है, ये हो गया। चलिए ये छठा रूल हो गया। सातवां रूल देखेंगे दोस्तों। एक circle आपको दिया होगा, मैंने एक वृत्तखंड बताया अभी आपको, मैंने अभी वृत्तखंड बताया था ना, ये पार्ट। अब कहने का मतलब वृत्तखंड के एक और, वृत्तखंड के एक और अगर इस तरह से एंगल बने हुए हैं तो वो एंगल हमेशा ही क्या होंगे, बराबर होंगे। ये थीटा है तो दोस्तों ये भी थीटा होगा। ध्यान करना कि वृत्तखंड के एक ही ओर बने कोण हमेशा बराबर होते हैं, ध्यान करना इस बात को, ठीक है। चलिए ये कंडीशन होगी। फिर एक आठवां रूल कौन सा हो गया कि एक circle के अंदर केंद्र पर बना कोण, देखो केंद्र पर बना कोण परिधि पे बने कोण के क्या होगा, दुगना होगा। तो याद रखना अगर यहाँ पर थीटा एंगल बना हुआ है तो यहाँ पर जो बनेगा देखिए A O B A C, तो ये कोण कितना होगा, 2 थीटा हो जाएगा। ध्यान करना कि AOB केंद्र पे बना कोण क्या होगा, डबल हो जाएगा किसका, परिधि पे बने, सॉरी ACB परिधि पे बने कोण का डबल हो जाएगा। ये सीधा सीधा हम एग्जाम में यूज करें, सॉरी क्वेश्चन में हम दोस्तों यूज करेंगे। ध्यान करना बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि केंद्र पे एक किसी वृत्त के अंदर केंद्र पे बना जो कोण है वो परिधि पे बने कोण का क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा इस कंडीशन में, ठीक है दोस्तों। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए। चलिए डियर स्टूडेंट्स, I hope जो चीज़ मैंने समझाने की कोशिश की पिछले कुछ मिनट पहले आपको, वो आपको समझ में आई होगी जितने भी थ्योरम्स की। अब कुछ हम उससे आगे करेंगे और वो चीज़ें बताऊंगा जो डायरेक्ट में सीधी हिट करेगी दोस्तों। बहुत अच्छे कंसेप्ट सिखा रहा हूँ आपको। अब कुछ जैसे एक circle आपको दिया दोस्तों, नेक्स्ट ये 8 नंबर कर लिया था ना, चलिए 9 नंबर हो गया। एक circle आपको दिया होगा दोस्तों, एक circle के बाहर कोई P point दिया हुआ है, इस P point से इस circle के ऊपर कोई स्पर्श रेखा खींची जाए तो ये बिंदु A ये पॉइंट B के ऊपर कट करेगी, ठीक है दोस्तों, ये पॉइंट। तो ये स्पर्श रेखाओं की लंबाई हमेशा बराबर होती है। ध्यान करना कि PA बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, PB। पहली कंडीशन तो आपको ये ध्यान रखनी है। अगर किसी बाह्य पॉइंट, कोई बाहर पॉइंट दे रखा है, उसके से दो स्पर्श रेखाएं हम अगर खींचें किसी वृत्त पे तो उनकी लंबाइयां बराबर होंगी, ठीक है। 10 नंबर कंसेप्ट देखेंगे इसी का। एक circle आपको दोस्तों दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, ठीक है, दिया हुआ। उसके अंदर मान लेते हैं कोई दो जीवाएं दे रखी है आपको, A B C और D। अब इन दोनों जीवाओं को हम आगे बढ़ाते हैं तो देखो जब इनको आगे बढ़ाएंगे इस तरह से तो किसी न किसी पॉइंट पे तो ये कट करेगी, मान लेते हैं वो पॉइंट हो गया P, ठीक है। दो जीवाओं को जब हम आगे बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं वो कट करेगी।
कट करेगी। तो यहाँ से एक रूल बनता है दोस्तों कि PC गुणा में PD बराबर होगा दोस्तों PA गुणा में PB। ध्यान रखेंगे इस बात को। तीन कंसेप्ट यहाँ से बनेंगे दोस्तों कि अगर दो जीवाओं को हम आगे बढ़ाते तो किसी P point पे कट करती है तो PC गुणा में PD और PA into में PB ये बराबर होती है। ध्यान करना इस बात को। अब इसी पे एक कंसेप्ट बनेगा दोस्तों, यहाँ पर ये 10 नंबर हो गई, 11 नंबर। ठीक है दोस्तों, मान लेते हैं एक circle आपको दे रखा है, एक यहाँ पे जीवा दे रखी है आपको, मान लेते हैं AB। ठीक है दोस्तों, और एक स्पर्श रेखा। अब इस जीवा को हम आगे तक बढ़ाया और एक स्पर्श रेखा इस तरह से, ये देखिए। अब ध्यान करना ये क्या है, P point हो गया, ये T हो गया। देखो एक तो जीवा को हमने आगे बढ़ाया और एक क्या टेंजेंट यानी स्पर्श रेखा। तो यहाँ से क्या रूल बनेगा, देखो इससे तो हम ये बना लेंगे कि PA into में क्या हो जाएगा दोस्तों PB बराबर, यहाँ पर PT आएगा तो PT का हम होल स्क्वायर कर देंगे दोस्तों। तो ये कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना है। ठीक है दोस्तों, जब अब तीन कंडीशन यहाँ से बनती है, दो स्पर्श रेखाएं यानी किसी बाह्य पॉइंट से बाहर को पॉइंट उससे दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं, दोनों की लंबाई बराबर होगी। अगर दो जीवाओं को हम आगे तक बढ़ाएं और P point पे कट करेगा तो ये कंडीशन बनेगी। अगर एक जीवा और एक स्पर्श रेखा को आगे बढ़ाएं तो P point पे कट करेगी तो उससे क्या कंडीशन बनेगी, ये बनेगी। और ये जो फॉर्मूले होते हैं दोस्तों डायरेक्ट हम क्वेश्चन के अंदर यूज़ करने वाले हैं। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बहुत अच्छी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है, नोट कर लीजिएगा और आगे बढ़ते हैं। Now dear students, अब तक हमने दोस्तों circle का बेसिक कंसेप्ट सीखा, इससे रिलेटेड जो थ्योरम्स होती है वो हमने सीखी। तो आपकी REET के एग्जाम में इससे लेवल कम ही पूछा जाएगा दोस्तों, मैंने काफ़ी ज़्यादा आपको करवा दिया, इसलिए करवाया कि एक आध क्वेश्चन को अच्छा लेवल का बने तो आप क्वेश्चन को कर पाओ। अब हम करेंगे क्वेश्चंस और कुछ एक आध अगर थ्योरम्स रह गई हैं तो दोस्तों हम आगे जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे वहाँ पे आपको हम एक्सप्लेन कर देंगे, बट ज़रूरत नहीं होगी मेरे हिसाब से। इतने सालों के पेपर का जो एनालिसिस मैंने किया है, यहाँ से प्रश्न कभी पूछा नहीं गया इतना डेप्थ के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो एक क्वेश्चन करते हैं। चलिए क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या है दोस्तों, दो circle हमें दे रखी है और दोनों की जो रेडियस है वो बराबर है। मान लेते हैं 4 सेंटीमीटर दे रखी है कि दो circle हमें दे रखी है, उनकी रेडियस 4 सेंटीमीटर दे रखी है। ठीक है दोस्तों, और वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं और इस तरह से इंटरसेक्ट कर रहे हैं कि दोनों की जो परिधि है एक दूसरे के केंद्र से निकल रही है। तो कहने का मतलब दो circle है, जैसे दो circle मैंने यहाँ बनाया दोस्तों देखो, ठीक है, और इसका एक ये पॉइंट हो गया, इसका सेंटर हो गया ओ, ठीक है, और ये पॉइंट हो गया O dash, क्योंकि ये दो जो वृत्त है उनके जो सेंटर पॉइंट है, ठीक है। अभी आप ध्यान से देख लेना, जैसा भी राउंड में बने ना बने, समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। एक क्वेश्चन हमने लिया, ठीक है, बन गया, अच्छा सा बना, अच्छा ही बना। तो ध्यान करना, अब ये क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना दोस्तों। क्वेश्चन ये है कि दो circle है, दोनों की रेडियस 4 सेंटीमीटर है, तो इक्वल होगी, और वो एक दूसरे को इस तरह से इंटरसेक्ट कर रहे हैं कि दोनों की जो पैरामीटर जो परिधि ना, वो अब इस पहले वाले वृत्त की तो इसके सेंटर से निकल रही है और इस वाले के इससे निकल रही है। तो क्वेश्चन पूछ क्या रहा है दोस्तों, क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि इसके अंदर एक कॉमन छोड़ यानी कॉमन जीवा होगी। अब कॉमन जीवा देखो यहाँ बनाएंगे तो नहीं बनेगी, लेकिन कॉमन जीवा यहाँ बनेगी ना दोस्तों। देखिए ये देखिए, ये कॉमन जीवा होगी, दोनों वृत्त के अंदर कॉमन होगी ना। इसकी हमें लेंथ पूछी गई दोस्तों, क्या पूछी है हमें, इसका नाम दे दिया AB, इसकी हमें लेंथ पूछी गई है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको मिला देंगे, इसको मिला दिया। अब बताओ कैसे निकालोगे इसकी। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, रीट में पूछा जाने वाला प्रश्न है दोस्तों, बहुत बार पूछा भी गया है और एसएससी के एग्जाम में भी बहुत बार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है, CHSL वगैरह, CPO वगैरह में। कैसे करोगे, देखो ये निकालनी है। देखो अब ध्यान से देखेंगे कि कैसे निकालेंगे इसको। अब पूरा तो एक साथ निकलना, लेकिन हम इतनी निकाल लेते हैं, इसको मैं m नाम दे देता हूँ तो इसका डबल कर देंगे तो ये आ जाएगी, आपको पता है क्योंकि हाफ पार्ट में डिवाइड होगी। क्यों? क्योंकि मैंने स्टार्ट में बताया ना दोस्तों कि एक circle होता है, एक जीवा होती है और सेंटर से जो पर लाइन आएगी परपेंडिकुलर वो इसको बराबर भागों में बांटेगी। तो कहीं ना कहीं देखो ये सेंटर है, इस सेंटर से इस पे पॉइंट परपेंडिकुलर, तो इसका मतलब ये बराबर भागों में बन जाएगा, और यहाँ से भी आए तो ये बराबर। कहने का मतलब अगर इतना पार्ट हम निकाल लेते हैं तो ये पार्ट दोनों बराबर होते हैं तो डबल कर देंगे तो पूरी की लेंथ आ जाएगी, नहीं आ जाएगी? आ जाएगी दोस्तों। कैसे निकालेंगे दोस्तों, ध्यान से, इसीलिए मैंने शुरू में थ्योरम्स करवाई थी दोस्तों आपको। अब बताओ दोस्तों इसमें कैसे करेंगे। देखो अगर मैं इस लाइन को इस तरह से मिलाता हूँ दोस्तों, इसको मिला देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 4 सेंटीमीटर होगा कि नहीं होगा? क्यों होगा? क्योंकि ये क्या है दोस्तों, रेडियस है। क्या है दोस्तों, इस वृत्त की रेडियस है, ठीक है। इसकी भी 4 सेंटीमीटर, इसकी भी 4 सेंटीमीटर। तो अब ध्यान से करेंगे तो ये दोस्तों कितनी आ जाएगी, ये दोस्तों कितनी आ जाएगी, ये जो लेंथ है 2 सेंटीमीटर लिख सकता हूँ ना दोस्तों मैं। अब कहोगे सर ये कैसे लिख सकते हो, तो मेरे भाई ये जो पूरी लेंथ है ये 4 सेंटीमीटर, क्यों? क्योंकि इस सेंटर से जाएगी और इस टच होगी तो ये एक रेडियस बनेगी एक तरीके से। तो रेडियस कितनी, 4 सेंटीमीटर, ये बराबर भाग में डिवाइड करता तो ये कितना बच गया, 2 सेंटीमीटर बच गया। अब ये ट्राइंगल बन गया। अब ये देखो ये ट्राइंगल बन गया इस तरह दोस्तों, क्योंकि 90 डिग्री हो गया, परपेंडिकुलर है तो ये ए होगी, ये एम होगी दोस्तों, और ये क्या होगी, ओ। ये 4 सेंटीमीटर दे रखी है, ये 2 सेंटीमीटर आ गई, ये निकाल, तो ये निकाल सकते हैं। कैसे निकालें, देखो पाइथागोरस थ्योरम से जब AM निकालना है, तो क्या हो जाएगा अंडर रूट AO का स्क्वायर माइनस में OM का स्क्वायर। जब इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो ये आएगा 16 माइनस में 4 और ये आ जाएगा 12 और ये आ जाएगा 2√3। ठीक है, ये तो क्या आ गया दोस्तों AM आ गया। हमें निकालना AB, तो इसका डबल कर देंगे। तो दोस्तों जब AB निकालना डबल करेंगे तो कितना आ जाएगा 4√3 centimetre is the correct answer. ठीक है, तो कॉमन जीवा थी उसकी लेंथ हमने निकाल ली। ये तभी कर पाओगे दोस्तों जब मैंने कंसेप्ट आपको बताया था, पीछे जो थ्योरम्स करवाए थे वो अगर आपको याद हो तो आप इसे आराम से कर पाते हो। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, ध्यान से समझेंगे कि आपको एक circle दे रखा है, एक circle दे रखा है जिसमें आपको एक ये सेंटर पॉइंट हो गया ओ, आपको एक क्या दे रखी है जीवा, इस AB, और इस जीवा की जो लेंथ आपको दे रखी है दोस्तों वो 8 सेंटीमीटर दे रखी है। कितनी दे रखी है? 8 सेंटीमीटर। इस ओ से इस पे परपेंडिकुलर डाला गया दोस्तों OM, और इसकी लेंथ आपको 3 सेंटीमीटर दे रखी है। कितनी दे रखी है? 3 सेंटीमीटर। तो आपको पूछा गया इस वृत्त की त्रिज्या कितनी है, कहने का मतलब त्रिज्या ये पूछी गई है, ये पार्ट आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो कैसे निकालो, देखो ये 8 सेंटीमीटर तो इतना भाग ये 4 नहीं बचेगा क्या, और ये भी इतना भाग 4 बचेगा। क्यों? क्योंकि सेंटर पॉइंट से परपेंडिकुलर डाला गया AB जीवा को समद्विभाजित करता है। अगर ये पता है तो आप इसे आराम से निकाल सकते हो। तो 3 4 5 रूल पता है आपको ट्रिग्नोमेट्री का, तो ये निकालना तो सीधा ही आप 5 कर सकते हो, वरना 4 चौके 16, 16 और 9 जोड़ देंगे 25, 25 का अंडर रूट कितना होता है 5। एक सेकंड में आंसर फेंक दिया। ये तभी फेंक पाओगे जब आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होगी। ठीक है दोस्तों, कैसा लगा क्वेश्चन? वो क्वेश्चन कराऊँ जो एग्जाम के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। Now dear students next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से समझेंगे दोस्तों, जो बोल रहा हूँ वो ध्यान से सुनेंगे कि आपको एक circle दे रखा है, एक circle आपको दे रखा है। इस circle के अंदर इस तरह से आपको एक डायग्राम दिया होगा। ठीक है दोस्तों, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से ये ए ओ बी और ये सी। आपको क्या दे रखा है, एक इसमें जीवा दे रखी है आपको। ठीक है दोस्तों, और क्वेश्चन में गिवन क्या है दोस्तों, गिवन है कि जो ए बी जीवा है ना वो बराबर है किसके, त्रिज्या के।
त्रिज्या के बराबर है। तो देखो AO भुजा ये और OB ये त्रिज्या ही तो हो गई इस वृत्त की। अब ये जो है ये इस त्रिज्या के बराबर है तो इसके बराबर भी हो, कहने का मतलब तीनों भुजाएं बराबर हो गई हैं। तो एक तरीके से क्या बन रहा है दोस्तों, AOB क्या बन रहा है, ट्राइंगल बन रहा है। ठीक है, हमसे ये एंगल पूछा गया है, हमसे थीटा की वैल्यू पूछी कि थीटा कितना आएगा दोस्तों। कैसे करोगे इस क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे, क्योंकि हमें देखो ये तो जीवा है ये वृत्त की त्रिज्या के बराबर दे रखी है, तो हम कह सकते हैं कि त्रिज्या ये बराबर इसके तो ये बराबर भी इसकी। एक क्या बन गया समबाहु त्रिभुज, तो समबाहु त्रिभुज तो ये भी 60 डिग्री हो जाएगा, ये भी दोस्तों 60 डिग्री हो जाएगा, ये भी दोस्तों 60 डिग्री हो जाएगा। ठीक है, जब ये पता है तो ये हम निकाल सकते हैं, ये पता है तो हम ये निकाल सकते हैं, क्योंकि ये क्या होता है इसका आधा होता है और ये क्या होता है इसका दुगना होता है, तो इसकी वैल्यू 30 डिग्री आ जाएगी दोस्तों। मैंने ये थ्योरम अभी बेसिक से जो चीज़ समझाई थी शुरू में उसमें बताया था, आपको याद होगा तो, कि केंद्र पे बना कोण परिधि बने कोण का क्या होता है, दुगना होता है। और देखो इसका ये दुगना है तो इसका ये आधा हो जाएगा, तो आपका आंसर आ गया एक सेकंड में। ये चीज़ें आपको ध्यान होनी चाहिए, रट्टाफिकेशन नहीं करनी, समझनी है आपको। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो गाइज आज हम इतने ही क्वेश्चंस करेंगे, और कैसे लगी आज की क्लास मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम अगर आपको आती है तो मुझे कमेंट करें, मैं आपको सॉल्यूशन ज़रूर दूंगा। और साथ साथ मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं इंटरेस्टिंग आपके लिए जानकारियाँ अपलोड करता रहता हूँ। और Telegram चैनल को भी दोस्तों ज्वाइन कर लीजिएगा, और प्लीज़ करके हमारे वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। चलिए नेक्स्ट वीडियो हम इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस को करेंगे, और आज जितना कराया इसका एक बार आप रिवाइज़ कर लीजिएगा, एक बार देख के कहीं प्रॉब्लम हो तो मुझे नेक्स्ट वीडियो में कमेंट करके पूछ लेना। चलिए जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।